Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी जो है paya soup. ये सूप हाईली न्यूट्रिशियस है। ये सूप बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है क्योंकि इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसे मैं इंस्टेंट पॉट में बना रही हूँ। आप अगर चाहे तो कुकर में भी इसे बना सकते हो। मैंने इसे सौते पे ऑन कर दिया है इंस्टेंट पॉट को और इसमें डाल दिया है एक चम्मच घी। घी का गर्म होने के लिए वेट करेंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पे डाली है चार से पाँच लौंग, फिर दालचीनी के टुकड़े लेने हैं दो से तीन, फिर मैंने डाले हैं पाँच छः काली मिर्च। अब मैं यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स लूँगी जिसमें मैं प्याज सबसे पहले यहाँ पे डाल रही हूँ जो मैंने खड़ा कट करके लिया है। आप अगर क्लियर सूप बनाना चाहते हो सो वेजिटेबल स्किप कर सकते हो, बस खड़े मसालों के बाद डायरेक्टली पाया को इसमें डाल दे और कुक कर ले। मैं थोड़ा सा हेल्दी और ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि बच्चे भी इसे अच्छे से खा सकते हैं, पी सकते हैं। सो प्याज को जो है थोड़ा सा हम कुक करके लेंगे, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना क्योंकि हम इसमें पाया भी कुक करेंगे। तो थोड़ा सा बस ये कुक हो जाए और इसमें बस डाल देंगे पाया। पाया को मैंने अच्छे से क्लीन करके लिया है और ये वाला जो पाया है ये फ्रोज़न पाया है, सो ये कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाता है। जो फ्रेश पाया मिलता है इंडिया में या फिर कहीं और, वो बहुत जल्दी कुक हो जाता है 10 से 15 सीटी के अंदर अंदर। ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लेते लेता है। तो इसे मैं कुक कर लूँगी। इसका कलर आप अभी देख रहे हो, थोड़ी देर एक फाइव टू सेवन मिनट के बाद इसका कलर चेंज हो जाएगा। तब तक हमें इसे हिलाती रहूँगी मैं बीच बीच में ताकि ये नीचे से लग ना जाए इंस्टेंट पॉट को। सात मिनट हो गए हैं, मैंने आपने देखा है बीच बीच में चलाया है इसे ताकि ये नीचे से ना लगे। अब इसमें हम डालेंगे एक एक चम्मच अदरक की एंड लहसुन की पेस्ट। इसे मैंने पहले नहीं डाला क्योंकि ये नीचे फिर जल जाती है। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब अदरक लहसुन की पेस्ट भी अच्छे से मिक्स हो गई है, तो इसमें डाल देंगे वेजिटेबल्स जो मैंने लिए हैं। गाजर लिया है मैंने यहाँ पे, ब्रोकली ली है कुछ एंड सैलरी स्टिक एक यूज़ की है मैंने। आप अपने चॉइस के हिसाब से और सब्जियाँ इसमें डाल सकते हो। इन वेजिटेबल्स से सूप में बहुत अच्छी टेस्ट भी आती है और हेल्दी भी बनता है। तो इसे खा भी सकते हैं। अगर आपको क्लियर सूप ये डाल के वेजिटेबल्स करना है तो वेजिटेबल्स डाले, बाद में इन्हें साइड में अच्छे निकाल ले और फिर आप सूप सर्व कर सकते हो। तो इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स एक बार।
अब इस वक्त आप सूप में अगर आपको मसाले डालने तो डाल सकते हो। मैं यहाँ पे बस ये चिकन की आ, सूप वाली एक क्यूब यहाँ पे डालूँगी क्योंकि इसे बच्चे भी अच्छे अच्छे से खा पी सकते हैं। और नमक इसी टाइम डालें क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा नमक होता है, तो नमक आप ट्राई करें कि इस वक्त कम डालें या फिर सूप रेडी हो जाएगा तब डाल सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा नमक डाला है एंड ये एक क्यूब यूज़ की है। अब इसमें हम गर्म पानी डालेंगे एंड इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले, फिर गर्म पानी दो से तीन कप इसमें डालेंगे एंड इसे अच्छे से प्रेशर कुक कर लेंगे थर्टी मिनट के लिए। तो instant pot को मैंने बंद कर दिया है और इसे यहाँ पे सूप का भी ऑप्शन है। सो सूप के ऑप्शन पे थर्टी टू फोर्टी मिनट का दिया है इन्होंने टाइमर, या फिर आप टेन मिनट के लिए या फिफ्टीन मिनट के लिए प्रेशर कुक कर सकते हो हाई पे। सो मैंने थर्टी मिनट का प्रेशर टाइम लगा दिया है क्योंकि मैंने जैसे कहा ये फ्रोज़न वाले पाया है, इन्हें कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। फ्रेश पाया बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं जो फ्रेश भी मिलते हैं, लेकिन ये वाले मैंने फ्रोज़न करके रखे थे। सो आफ्टर थर्टी मिनट हो गए हैं एंड अभी चेक करते हैं कि पाया कैसे बना है सूप। तो बहुत इजी एंड झटपट बनने वाली रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको क्लियर सूप चाहिए तो इसे छलनी से छान के ले लें। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो bell icon है उसे भी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाले बहुत सारी वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिले। Thank you for watching this video.